Hello friends, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि अगर आप एक घर बनाने की सोच रहे हैं और उसको आप किसी ठेकेदार को विदाउट material काम देना चाह रहे हैं, जैसे कि material आपका रहेगा, चाहे ईंट लगे, सरिया लगे, सीमेंट लगे, बस आपको उसको Labour charge पे देना है, आपको वो उससे बस काम कराना है। और यहाँ पे दोस्तों आप कंफ्यूज हैं कि भाई आप अगर देखो दस लोगों से भी पूछोगे तो उनके Rate अलग अलग रहेंगे। तो एक आम आदमी जो होता है उसके लिए एक घर बनाना एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है, तो वो पहली बार घर बनाता है तो उसके लिए बहुत कन्फ्यूज़न हो जाती है। तो मैं आपको जो Rate बताऊंगा, आप उसके समथिंग उसके आसपास में कोई भी Rate अगर दे रहे हैं तो वो आप ठीक दे रहे हैं और ना ही ज़्यादा दे रहे हैं ना ही कम दे रहे हैं। तो इस वीडियो को दोस्तों प्लीज़ पूरा एंड तक देखना है, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको ये भी बातें बताने वाला हूँ कि वो उन रेटों में क्या काम करके देगा और क्या काम करके नहीं देगा, तो ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब दोस्तों मैं बात करूँगा कि जो Without material Rate होता है हमारा किसी भी ठेकेदार को देने का, तो वो हमारा करीब 170 से 200 के बीच में रहता है। आप 170 से 200 के बीच में किसी भी ठेकेदार को काम दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा 200 से ज़्यादा ना दें, क्योंकि 200 से ज़्यादा Without material फिर ज़्यादा हो जाएगा, फिर चाहे आप यूपी में हो या उत्तराखंड में, या मैं समझता हूँ कि नियर पास कोई भी स्टेट है तो। अब बात करेंगे दोस्तों कि 170 से कोई कम में काम कर रहा है, तो देखिए मैं ये नहीं कह रहा है कि 170 में की जगह 160 में कोई कर रहा है तो वो गलत कर रहा है, लेकिन दोस्तों हो सकता है उसकी कोई मजबूरी हो, लेकिन अगर आप और डाउन चले आते हैं Rate के, तो वहाँ पे आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान रख के काम देना है कि हो सकता है कि वो ठेकेदार जो है फिर बीच में आपको थोड़ा-थोड़ा परेशान करे। उससे पहले अगर कम Rate में भी दे रहे हैं तो आप इन दोनों ठेकेदारों के आप कम में दें या ज़्यादा में दें, आप जाके पुराने कामों को एक बार ज़रूर देख लें या जाँच पड़ताल थोड़ी कर लें। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारे रहता है इनमें काम, जो मैंने आपको Rate बताया है, इसके बीच में जो भी काम, चाहे आप 180 दे रहे हैं, पिचासी दे रहे हैं, 90 दे रहे हैं, 190 जो भी, तो उसके बीच में जो हमारा रहेगा उसमें क्या-क्या वो काम करके हमें देगा। तो देखिए अगर मैं शुरुआती बात करूं तो जो हमारा नीचे फाउंडेशन एक्सकेवेशन होती है, गड्ढे खोदते हैं, या कह सकते हैं कि कंक्रीट का काम जो होता है हमारा, चाहे ए टू जेड नीचे से लेकर ऊपर तक कंक्रीट का जो हमारा छत हो गई, कॉलम हो गया, बीम हो गया, और जो ब्रिक वर्क चिनाई होती है, प्लास्टर होता है, ये सारी चीज़ें वो दोस्तों नॉर्मली करके हमें देगा, फ्लोरिंग तैयार करके देगा, टाइल्स लगा के देगा, टॉयलेट की, बाथरूम की, किचन की, जीने का पत्थर, ये सारी चीज़ें वो हमें करके देगा इस Rate में। अब बात करते हैं दोस्तों वो क्या काम करके नहीं देगा। तो दोस्तों एक चीज़ तो जो हमारे लाइट के पाइप फिट होते हैं वो आपको ख़रीद के नहीं लगाएगा, ना ही वो खुद करेगा। और दोस्तों जो हमारा टॉयलेट की फिटिंग होती है, जैसे आपको बताना चाहूँ जो हमारा सैनिटरी पाइप हो गए या फिर टॉयलेट सीट वगैरह हो गई, ये सारी चीज़ें वो करके नहीं देगा, और पेंट का काम भी वो नहीं करके देगा। तो ये दोस्तों हो गया हमारा कि वो क्या-क्या काम नहीं करेगा। अब दोस्तों बात करता हूँ कि मैंने ज़्यादातर यूपी और उत्तराखंड में देखा है कि जो हमारा घर का एलिवेशन होता है, एलिवेशन में दोस्तों वो उसके थोड़ा एक्स्ट्रा चार्ज पे करते हैं। हो सकता है कि जो आपने रेट तय किया है उसका वो डेढ़ गुना तय कर, डेढ़, डेढ़, डेढ़ गुना मांगे आपसे। या दोस्तों आपको जो घर में स्टेयर केस बनाए जाते हैं, अगर सिंपल स्टेयर केस बना रहे हैं तो उसमें तो वो दोस्तों नॉर्मली चार्ज लेते हैं, लेकिन अगर आप जैसे कि स्टेयर केस हमारे फ्लोटिंग होते हैं, कैंटिलीवर स्टेयर केस, इस तरह के स्टेयर केस अगर आप अपने घर में बना रहे हैं तो दोस्तों वो आपसे थोड़ा चार्ज लेते हैं, क्योंकि इन इस तरह के स्ट्रक्चर या इस तरह के स्टेयर केस में समय लगता है। तो ये चीज़ भी ध्यान आप ज़रूर रखें। दोस्तों ये हमारे जो रेट थे ये Without material ठेकेदार के लिए थे, लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बात आप ध्यान रखना, किसी भी ठेकेदार को दें और कितने भी रेट में दें, चाहे वो आप 170 दे रहे हैं या 200 दे रहे हैं, हो सकता है कि दोस्तों आपको 170 से कम में भी कोई ठेकेदार मिल जाए। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने एक वीडियो बनाई थी जो मैंने बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बातें उसमें बोली हैं, तो आप उसको ज़रूर देखें क्योंकि वो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होगी। तो I hope आपको जो मैंने अभी तक बताया है वो आपको क्लियर हुआ है। तो इनकेस अगर कोई डाउट है तो कमेंट में टाइप कर सकते हैं, या दोस्तों आपको मुझसे पर्सनली कुछ भी पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छी तो वीडियो लाइक करें, चैनल subscribe नहीं किया तो subscribe करें। Thanks for watching video, मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो पर।